I think coding का कोडिंग कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस किया था, राइट?
सर मैं तो बोलता हूँ आप स्टार्ट से करो, कुछ समझ में नहीं आया, मतलब वैसा हुआ नहीं, समझ में नहीं आया बराबर।
हाँ, चलिए, तो हम स्टार्टिंग से हम आपके साथ वीबीए स्टार्टिंग से बता रहे हैं, जिसको हम कोडिंग कंसेप्ट कहते हैं, ठीक है।
हाँ।
तो तो चलिए बताते हैं आपको शुरू से। सबसे पहले आप इसको डिसाइड कीजिए कि आपको जो मैक्रो बनाना है उसका एल्गोरिदम क्या है।
और ओके, ये रिकॉर्डिंग पे है ना सर?
एल्गोरिदम, हाँ, एल्गोरिदम it means कि उसका स्टेप क्या है, क्योंकि स्टेप का होना बहुत जरूरी है। क्योंकि ऐसे मैक्रो है जो कि आप जिसको जानते हैं तो चलो वो तो आप बना लेंगे, लेकिन कुछ ऐसे मैक्रो हैं जिसको आप अच्छी तरीके से नहीं जानते हैं तो कैसे करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए स्टेप होना चाहिए। तो जैसे कि स्टेप मतलब क्या हुआ, मान लीजिए कि मुझे करना है कि मैं यहाँ नेम ए वन पे नेम, बी वन पे रोल नंबर, मार्क्स लिखना चाहता हूँ वीबीए मैक्रो की मदद से। तो उसी का स्टेप आप यहाँ डिसाइड कर लो कि हाँ, select the A one, enter the name, select the B one, enter the name, इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है सर।
ओके।
तो एल्गोरिथम जाना जरूरी है। और दूसरा बात ये होता है कि अब माइक्रो का माइक्रो का इस्तेमाल हम कब करेंगे। हम ये नहीं कहते कि हम हमेशा माइक्रो ही यूज करेंगे, लेकिन माइक्रो का इस्तेमाल जो है हम वहां पे करते हैं जहां पे हमारा Excel जवाब दे देता है। क्योंकि हमारा प्रायोरिटी जो होती है कि सबसे पहले प्रायोरिटी होती है कि हम Excel के ही अंदर यूज करें, ठीक है, कि हम Excel ही इस्तेमाल करें,
ओके।
राइट।
जी सर।
क्योंकि होता क्या है कि अगर आप किसी को भेजते हो अपना आ, क्या बोलते हैं, कोई माइक्रो बनी हुई फाइल, तो प्रॉब्लम है कि वो उस फाइल को यूज नहीं कर पाएगा अगर उसके पास माइक्रो का सिक्योरिटी अनेबल नहीं है। तो क्या होता है कि macro security by default disable होता है, disable all macro with notification. तो मैक्रो को अनेबल करने के बाद ही आप मैक्रो को यूज कर सकते हो, किसी की फाइल में लगी हुई मैक्रो हो, ठीक है।
अच्छा।
तो इस चीज का यूज कीजिए, इस चीज ध्यान रखिएगा।
तो हम हमेशा मैक्रो इस्तेमाल नहीं करते। मैक्रो का इस्तेमाल हम दो सिचुएशन में करते हैं। पहला कि आपके मतलब पहले तो डिसाइड कीजिए कि आपको मैक्रो बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। दूसरा कि अगर हम मान लीजिए कि हम अगर मैक्रो इस्तेमाल करते हैं तो हमारा काम जो है वो रिपीटेड होना चाहिए, ठीक है।
ओके।
रिपीटेड होना चाहिए मतलब कि वो बार बार रिपीट होना चाहिए,
अच्छा ठीक है।
राइट है। उस पर काम कीजिए। या फिर कोई काम अगर एक बार ही आया है तो वो आपका लेंदी जो होना चाहिए कि भाई एक ही बार आया है लेकिन इतना ज्यादा लेंदी है कि अगर मैं मैनुअल करने बैठूं तो मुझे दिन महीना हफ्ता लग सकता है,
अच्छा।
इसलिए समझ गए।
जी सर।
अब बात करते हैं माइक्रो के लिए हमेशा डेवलपर टैब होना चाहिए। हाँ, डेवलपर टैब में आप Visual Basic पे जाए और मॉड्यूल इंसर्ट करें। तो माइक्रोस हमेशा मॉड्यूल में बनाते हैं, क्यों? क्योंकि मॉड्यूल में जो मैक्रो बनता है वो फाइल के साथ सेव होता है, हर जगह ट्रेवल करता है, राइट। और आप उसको आसानी से इस्तेमाल भी कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट मतलब कि एड-इन्स के जरिए।
ओके।
इसे मॉड्यूल्स बनाते हैं। देखिए आप चाहो तो यहाँ सीट वन पे भी क्लिक करके मैक्रो बना सकते हो, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होगी कि वो मैक्रो एक तो सीट वन के प्रॉपर्टी में सेव होगी, किसी ने अगर सीट वन मतलब कि यहाँ से सीट वन को डिलीट कर दिया तो आपका मैक्रो भी डिलीट हो जाएगा।
अच्छा।
इसलिए हमेशा मैक्रो को हम इससे बनाते हैं ताकि मैक्रो हमारा डिलीट ना हो,
जी।
ठीक है। क्लियर है?
हाँ सर ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। अब मैक्रो बनाने से पहले आपको यहाँ पे मैक्रो का नेम डिक्लेयर करना होगा। तो नेम के लिए सबसे पहले सब लिखते हैं, सब फॉर सब्जेक्ट, सब भी लिख सकते हो और पब्लिक सब भी लिख सकते हो।
ठीक है, आप सब भी लिख सकते हो और पब्लिश सब भी लिख सकते हो, दोनों एक ही है। जैसे वन और प्लस वन में कोई खास डिफरेंस नहीं है ना, सेम थिंग। ठीक है,
ठीक है।
और यहाँ पे अपना मैक्रो नेम, जैसे कि मैक्रो नेम मान लीजिए कि हमने टेस्ट डाल दिया। अब मैक्रो नेम में भी ध्यान रखिएगा कि हमारे पास कुछ मैक्रो नेम के भी कुछ ये है, एक रूल्स है। सबसे पहला रूल्स ये है कि मैक्रो नेम में किसी भी तरह का स्पेशल कैरेक्टर नहीं होना चाहिए, जैसे स्पेस, कॉमा, डेसिमल, ये सब नहीं होना चाहिए। ऐसा हुआ तो ये आपका वर्क नहीं करेगा सही से, समझ गए।
जी सर।
तो अगर मान लीजिए मुझे टेस्ट टुडे लिखना है तो मैं अंडरस्कोर लिख सकता हूँ, तो अंडरस्कोर एक्सेप्ट करता है। तो मैक्रो नेम में एंड अंडरस्कोर कर सकते हो।
ओके, जी ठीक है सर।
लेकिन एक हाँ, अल्फा न्यूमेरिक भी आप नहीं डाल सकते। जैसे मैं यहाँ पे राज वन, ये नाम गलत होगा। क्यों क्यों गलत होगा सर?
ये एक रेफरेंस हो गया ना, एड्रेस हो गया वो।
हाँ, एक एस एल एड्रेस हो गया राज वन, थ्री डिजिट में अल्फा न्यूमेरिक नहीं डाल सकते,
जी।
इसे ध्यान रखिएगा। तो मैक्रो नेम से समझ में आ गया,
हाँ जी सर।
ओके। और जब भी हम मैक्रो डिसाइड करते हैं तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, जब भी हम मैक्रो बनाएंगे तो मैक्रो दो तरह के होते हैं, public and private. Public and private.
हाँ।
तो हमने यहाँ पे जो नाम लिखा है वो पब्लिक मैक्रो है, या फिर हम रिकॉर्ड करते हैं तो पब्लिक मैक्रो।
डिफॉल्ट।
पब्लिक मैक्रो मतलब क्या हुआ कि मैक्रो इस फाइल की प्रॉपर्टी में सेव हुआ और पब्लिकली जो है वो टेबल करेगी। ठीक है, कि पब्लिकली पब्लिकली ट्रेवल करेगी ट्रेवल करेगी मतलब कि ये फाइल बुक वन में आपको दूं तो आप भी इस राज वन को, राज अंडरस्कोर वन वाले मैक्रो को एक्सेस कर सकते हो।
न, नहीं समझा सर। पब्लिकली समझा सर। अच्छा, मतलब ये फाइल में ही रहेगा खाली this workbook.
हाँ हाँ, मतलब कि जहां जहां फाइल जाएगी वहां हमारा मैक्रो भी जाएगा, जो लोग फाइल को एक्सेस करेगा वैसे वो लोग मैक्रो को भी एक्सेस करेंगे। क्लियर है?
अच्छा, मतलब ये समझ गया, ये फाइल के साथ ही वो मैक्रो ट्रैवल करेगा।
हाँ,
और जैसे मैं कोई और बुक ओपन करके वो मैक्रो रन करूंगा तो नहीं आएगा।
नहीं, हाँ, अगर मान लीजिए कि इस मैक्रो को मुझे किसी और पे, बुक टू पे अप्लाई करना है, तो बुक टू पे मैक्रो अप्लाई होगा कब?
ओके।
जब आपका बुक वन ओपन है।
हम्म हम्म,
मैंने बुक वन को क्लोज किया तो मैक्रो लिस्ट देखोगे आपका राज अंडरस्कोर वन जो है हट जाएगा।
अच्छा
समझ गए?
ठीक है, मतलब ये फाइल अगर ओपन रहेगी जहाँ पे मैक्रो है तो वो ऑल भी ओपन फाइल पे मैक्रो वो सेम रन कर देगा।
हम्म,
ठीक है ठीक है।
ठीक है, पब्लिक मैक्रो।
तो ये हो गया पब्लिक। अच्छा।
अब दूसरा यहाँ पे आता है कि अगर मान लीजिए कि ये हो गया आपका, अब दूसरा यहाँ पे आता है कि अगर रिकॉर्डिंग करते समय, जब रिकॉर्डिंग हम यूज करते हैं, रिकॉर्डिंग करते समय अगर मैंने यहाँ पे पर्सनल माइक्रो जिक्र कर लिया तो फिर पर्सनल माइक्रो हो जाता है। मतलब कि आपको माइक्रो को रन करने के लिए इस बुक टू को ओपन करने की जरूरत नहीं है। मैं जिस फाइल में, क्योंकि ये जब यहाँ पे स्टोर इन माइक्रो, तो पर्सनल माइक्रो वर्कबुक करने के बाद क्या होता है कि ये आपकी office लाइब्रेरी में इसकी कोडिंग को सेव करता है, न कि फाइल के अंदर।
अच्छा, वी मतलब ये विंडो की लाइब्रेरी में सेव हो जाएगा।
हाँ, office की लाइब्रेरी में सेव हो जाएगा।
अच्छा।
तो इससे इससे क्या होगा कि आप इस माइक्रो को अपने Excel में, Excel का एक पार्ट बन जाएगा कि आप होम में कहीं भी इसको, माने कहीं भी कहीं से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। ये आपका Excel का एक पार्ट बन जाएगा।
ओके।
ठीक है।
जी सर।
अब बात आती है कि ये Programming कैसे करें। जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास मेरी एल्गोरिथम कहती है ओपन the workbook और क्रिएट the new file. मतलब ये कहने का मतलब कि यहाँ पे हम कोड जो लिखेंगे वो क्या कोड लिखेंगे। तो चलिए अब बेसिक Excel पढ़ते हैं वीबीए के साथ। तो देखिए, जब भी हम कोई कोड स्टार्ट करने हैं तो मोस्टली कोड चार वर्ड से स्टार्ट होता है। वो होता है एप्लीकेशन, वर्कबुक, and sheets और रेंज, ये चार वर्ड होते हैं। अब जैसे कि एल्गोरिथम करता है, मान लीजिए मुझे काम है, मैंने एल्गोरिथम यहाँ पे किया कि स्टार्ट, मतलब कि मैं डिक्लेयर किया और create new workbook, save workbook book as a one two three in E slash दो हजार चौदह सोलह, ठीक है। Insert insert sheet and rename name. मान लो कि इस तरह के एल्गोरिथम होता है, एल्गोरिथम इसी तरह का होता है। तो पहला एल्गोरिथम कहता है क्रिएट ए वर्कबुक। तो हम क्या कोड लिखें, क्योंकि हम इसको बताया कि लैंग्वेज की तरह पढ़ते हैं इसको ना, हम इसको एक लैंग्वेज की तरह जानते हैं, तो हमें हमें Excel को बोलना, वीबीए को बोलना है create a new workbook, create a new workbook. तो इस चीज को कैसे समझाएंगे?
हम्म।
तो जब भी हम कोई सेंटेंस बोलते हैं तो आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा part of speech, part of speech आप इंग्लिश में पढ़े होंगे।
तो हाँ।
तो पार्ट ऑफ स्पीच में क्या था कि एक स्पीच में एक सेंटेंस हम बोलते हैं उसके कई पार्ट होते हैं, इसकी नाउन होता है, वर्ब होता है, एडवर्ब होता है, वगैरह वगैरह। तो नाउन किसी पर्सन का नेम या किसी पैलेस का नाम है तो स्टार्टिंग में नाउन होगा, जैसे राम, राम नाउन है तो स्टार्टिंग में आएगा, वर्ब बीच में आएगा, एडवर्ब बाद में आएगा, क्या ये होता है ना।
हाँ हाँ।
तो कुछ ऐसे रूल यहाँ फॉलो किया जाता है। हमने बोला क्रिएट ए वर्कबुक, तो यहाँ पे हम जो हम सबसे पहला ऑब्जेक्ट लेंगे वो वर्कबुक्स का लेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो जो हम काम करना चाहते हैं वो एक पर्टिकुलर फाइल को इफेक्ट कर रहा है, ठीक है, एक पर्टिकुलर फाइल को इफेक्ट कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे हम वर्कबुक्स लेंगे। यहाँ कोड होगा कि वर्कबुक्स डॉट ऐड, हम बोला save as a workbook in system. अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं, अब यहाँ पे क्या है कि हम यहाँ भी हम वर्कबुक ही लेंगे, बट इसमें प्रॉब्लम है कि अगर मुझे वर्कबुक का नाम है, नाम पता है, तो यहाँ लिखेंगे हम वर्क बुक्स, यहाँ पे कि book one dot X L S X dot save as, और यहाँ पे ई ड्राइव में स्लैश दो हजार सत्रह slash one two three dot X L S.
ठीक है। अब देखिए कोड लिखने का तरीका, सबसे पहला होता है, देखिए कोड का दो पार्ट होता है, एक होता है ऑब्जेक्ट, दूसरा होता है एक्शन। जैसे यहाँ पे ऊपर क्या है, ऑब्जेक्ट और एक्शन, किस पे क्या करना है, बात समझे। वीबीए दो ही सवाल पूछती है, किस पे क्या करना है। तो हमने ऊपर बोला कि वर्कबुक में ऐड करना है, लेकिन नीचे हमें बोलना पड़ेगा वर्कबुक, वर्कबुक को सेव करना है। तो सिंपल सी बात है, पूछेगा कौन सी वर्कबुक को कहाँ सेव करना है।
बराबर।
अगर आपने पचास फाइलें खोल रखी है और मैं बोलूंगा कि भाई वर्कबुक को सेव करो, तो आप बोलोगे ना कि कौन सी वर्कबुक को कहाँ पे सेव करना है। तो सिंपल सी बात यहाँ है, ये हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ये हो जाएगा ऑब्जेक्ट का डिटेल, और यहाँ हो जाएगा हमारा एक्शन, ये हमारा हो जाएगा एक्शन का डिटेल। तो चार पार्ट होते हैं, पहला होता है object, object detail, action और एक्शन डिटेल। ठीक है,
हाँ
इस चीज का ध्यान रखिए। बट यहाँ पे एक कोड सुटेबल नहीं है, because कि जब हम वर्कबुक ऐड करते हैं, अब इस चीज का भी ध्यान रखना होगा, जब हम वर्कबुक ऐड करते हैं तो जरूरी थोड़ी कि बुक वन ही हो, वो कुछ भी हो सकता है। क्या सर? तो मुझे
जी correct sir, book one two three कुछ भी हो सकता है।
तो इसलिए मुझे कोई और अल्टरनेट पार्ट ढूंढना पड़ेगा। तो दो पार्ट है। पहला पार्ट है कि हम जानते हैं जब भी हम वर्कबुक ऐड करते हैं तो वही एक्टिवेट होती है। हम कंट्रोल, जैसे हम किसी पर्टिकुलर शीट में हम कंट्रोल एन करेंगे तो वही एक्टिवेट होगी ना।
ओके हाँ, एक्टिव वर्कबुक डालेंगे सर।
तो यहाँ पे इसका वर्कबुक का एक और नाम होता है एक्टिव वर्कबुक, उसी का पार्ट है, पर्यायवाची बोल सकते हैं इसको, और फिर उसमें डाल देंगे। तो एक्टिव वर्कबुक में क्या है, इसको बोलते हैं फिक्स ऑब्जेक्ट, ये फिक्स ऑब्जेक्ट है, ठीक है, कि ये फिक्स है कि ये एक्टिव वर्कबुक को करेगा सेव एज, तो यहां डाल सकते हैं। या फिर आप डायरेक्ट ऐड करते समय ही आप डबल, इसको बोलते हैं डबल एक्शन मेथड, कि आप जो है दो दो एक्शन एक साथ कर सकते हैं, कि workbook add save as directly. तो इसमें से क्या लेना है वो आपकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको चूज करना है, राइट। अगर वर्कबुक का नाम पता है तो आप इसको यूज करोगे, अगर आपको जस्ट पता है कि एक्टिव वर्कबुक है ये यूज करोगे, आपको ऐड करते समय ही सेव एज कर देना है तो इसका इस्तेमाल करोगे।
समझ गए? तो इसको बोलते हैं वर्कबुक की कॉलिंग मेथड। अब जैसे कि इसमें बोलता है इंसर्ट the sheet, तो पता है शीट रजिस्टर्ड है, रिनेम रिनेम करना है, तो इसी एल्गोरिथम से डिफाइन करना है कि आपको कि कौन सा कोड अप्लाई होगा। अब चलिए मैं वन बाय वन सारे रेंज को, सारे मेंबर्स को एग्जांपल में समझाता हूं, ठीक है। तो वर्कबुक को कॉल करना आ गया कि वर्कबुक को ऐड करना, वर्कबुक को सेव एज करना। अगर आपको जस्ट वर्कबुक को सेव करना है और आपको पता है कि वर्कबुक एक्टिव है तो आप यहाँ पे डॉट सेव कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखिए अगर वर्कबुक पहले से कहीं सेव नहीं है तो डायरेक्टली सेव एज वाला पॉपअप आ जाएगा। तो इस कोड को लगाने से पहले इंश्योर हो जाए। लेकिन आपको पता है कि किसी पर्टिकुलर वर्कबुक को सेव करना है तो आप उस पर्टिकुलर वर्कबुक का नाम के साथ इस मेथड में लिख सकते हो, समझे? तो एक्टिव वर्कबुक कहाँ यूज करना है, वर्कबुक कहाँ यूज करना है, और डिपेंड करता है सिचुएशन में कि आपकी फाइल एक्टिव है या आप फाइल का नाम जानते हो। क्या लीजिए, समझ में आया?
हाँ जी सर, समझा।
अब बात करते हैं फाइल को ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे हम वर्कबुक डॉट ओपन लेंगे और यहाँ कहाँ से ओपन करना है उसका रेफरेंस, समझ गए? तो अब बोलेंगे सर ये भी तो वर्कबुक का डिटेल है तो Excel में क्यों चलाया गया? देखिए वर्कबुक का यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट का डिटेल हम तभी डालेंगे जब वो ऑब्जेक्ट ओपन है, ठीक है। ऑब्जेक्ट ओपन है तभी डालेंगे, क्योंकि अगर वर्कबुक क्लोज है तो फिर वो office लाइब्रेरी के अंदर में नहीं आएगा, इसलिए इस चीज का ध्यान रखिएगा।
ठीक है।
ठीक है सर।
जी सर।
अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं इसमें और क्या करेंगे, तो लीजिए आगे चलते हैं। तो वर्कबुक को आपने ऐड करना सीख लिया, वर्कबुक को सेव एंड सेव एज करना सीख लिया, वर्कबुक को आपने ओपन करना सीख लिया। अब बात आती है वर्कबुक को क्लोज करना। अगर आप आप वर्कबुक क्लोज भी सेव कर सकते हो कि आप एक्टिव वर्कबुक डॉट क्लोज कर दो, एक्टिव वर्कबुक डॉट क्लोज, और क्लोज करते समय यहाँ पे ट्रू एंड फॉल्स डालना पड़ेगा। क्यों? किसी भी फाइल को अगर आप क्लोज करते हैं तो ये पूछता है do want to save या don't save.
Okay, ये ठीक है, ये पॉप नहीं आने के लिए ट्रू करना पड़ेगा।
हाँ, ट्रू करोगे तो सेव पे क्लिक करेगा, फॉल्स करोगे तो don't save पे क्लिक करेगा। ठीक है, तो अगर आपको किसी पर्टिकुलर वर्कबुक का नाम पता, एक सेकंड होल्ड कीजिए, तो बाहर है, डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर किसी पर्टिकुलर वर्कबुक को क्लोज करना है तो उसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे डॉट क्लोज कर दीजिए। ठीक है, तो ये एक्टिव वर्कबुक और वर्कबुक कब लेना है आप समझ गए होंगे, मैं आप बार बार इसको यूज नहीं करूंगा।
नहीं नहीं, करेक्ट, समझ गया सर मैं।
ठीक है, तो अब बात करते हैं कि वर्कबुक को ए करना, टैब करना, मतलब दो वर्कबुक है, एक फाइल से दूसरे फाइल पे कैसे जाएंगे विदाउट विद वीबीए। तो उसके लिए यहाँ पे हम लिखेंगे वर्कबुक वर्कबुक सॉरी वर्कबुक्स, और किस बुक पे जाना है, यहाँ पे book one dot X L S X dot activate. ठीक है, तो ये ऑल टैब से हम लोग जाते हैं ना बुक, एक बुक से दूसरे बुक पे, इसी जरूरत पड़ती है, तो उस केस में इसका इस्तेमाल करते हैं।
ओके।
लेकिन कभी कभी error दे देता है, तो उस केस में आप एक कोड भी जारी कर सकते हैं कि विंडो, और इसमें यहाँ पे Windows है, Windows, और यहाँ पे book one dot X L S dot activate. तो आप ऊपर डिसाइड कर लीजिए आपको क्या यूज करना है। तो ठीक है, अब बात करते हैं हम इसमें, ये हो गया। अब बात करते हैं हम वर्कबुक को ओपन करना, अब वर्कबुक को हाइड। हम पता है आपको किसी पर्टिकुलर फाइल को हाइड भी कर सकते हैं, ठीक है, या हाइड जैसे हमने सीट नहीं फाइल को, जैसे बुक टू है, बुक वन है, तो मान लीजिए बुक वन है, आपने एक साथ दस फाइलें ओपन कर रखी है।
हाइड में शीट हाइड होता है।
अब एक ऐसा फाइल है जिसको ओपन करने में बहुत टाइम लगता है और आपने बहुत सारे फाइल आप, आपने ओपन कर रखी है, नेविगेट करना दिक्कत हो जा रहा है। तो जो फाइल का करंट यूज नहीं कर रहे लेकिन दस मिनट बाद या बीस मिनट बाद उसको यूज करोगे तो उस फाइल को आप रिव्यू में व्यू में जाके हाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो वापस अनहाइड करेंगे तो वो फाइल को अनहाइड कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी नेविगेशन में दिक्कत नहीं होगी और जिस फाइल को चाहिए तुरंत उसको ओपन कर सकते हो, क्योंकि ओपनिंग में तो टाइम लग जाता है ना, थोड़ा सा हैंग हो जाता है system.
जी बिल्कुल।
तो यहाँ भी आप जो है वर्कबुक डॉट यहाँ पे हिडन आता है और सॉरी विजुअल, एक मिनट, आप देखिए यहाँ पे इसका कोड जो है समझ में नहीं आ रहा है कि हाइड करने है क्या कोड, समझ गए?
रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग मैक्रो करते हैं।
हाँ, तो इसके लिए आप रिकॉर्ड कर सकते हो। कभी कभी दिक्कत होती है कि अब मैं भी भूल जाता हूँ कि कोड क्या होगा, तो मैं इसको रिकॉर्ड करके हाइड कर लेता हूँ। ये लोग ये फीचर्स हमेशा यूज नहीं होते ना।
हाँ हाँ वो तो है।
एक्टिव वर्क, अच्छा ये है एक्टिव विंडो है, active window dot visual equal to false या इक्वल टू ट्रू,
हम्म,
समझ गए? अनहाइड करना है तो ट्रू।
अब यहाँ पे Windows book two dot visual equal to true, तो ऐसे भी लिख सकते हो। एक्टिव विंडो के थ्रू करोगे जो फाइल सामने दिख रही है वो आपका हिडन हो जाएगा, लेकिन आप चाहते हैं कि किसी पर्टिकुलर फाइल को करना तो आप Windows में विजुअल ले सकते हो, Windows का पार्ट हो जाता है फिर, ठीक है,
अच्छा।
इसका ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़े इसमें,
हाँ सर आगे बढ़ो।
अब हम वर्कबुक को हाइड एंड हाइड करना सीखते हैं, वर्कबुक को प्रोटेक्ट करना सीखते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे वर्क बुक डॉट, यहाँ पे कौन सा वर्कबुक करना है या एक्टिव वर्कबुक को करना है वो आप डिसाइड कर लीजिएगा कि active work book dot protect और यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए। ये जो प्रोटेक्शन करता है ये कौन सा प्रोटेक्शन करता है, ये प्रोटेक्शन करेगा सीट का नहीं, यहाँ रिव्यू के अंदर आता है प्रोटेक्ट your book, ये आपके वर्कबुक को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है।
वो शीट का करेंगे। मतलब ये फाइल ओपन होने से पहले पासवर्ड मांगेगा, ऐसा है?
नहीं, फाइल ओपन से पहले पासवर्ड नहीं, ये जो स्ट्रक्चर को करता है सर, तो उसके बारे में नहीं जानते इसका मतलब। प्रोटेक्ट वर्कबुक हम ओके कर दिया तो क्या होगा कि अब मैं किसी भी सीट को इंसर्ट नहीं कर सकता, डिलीट नहीं कर सकता हूं या कुछ ऐसा सीट पे काम नहीं कर सकता, राइट।
अच्छा जी जी।
क्लियर है?
हाँ हाँ जी सर क्लियर है।
आगे बढ़े,
हाँ सर।
चलिए। लेकिन मुझे फाइल की ओपनिंग पासवर्ड चाहिए, फाइल की ओपनिंग पासवर्ड, तो उसके लिए भी हम एक्टिव वर्क यहाँ पे सॉरी यहाँ पे एक्टिव वर्कबुक यहाँ पे जो भी वर्कबुक का प्रोसीजर है वो लिखिए, डॉट पासवर्ड इक्वल टू आप अपना पासवर्ड दे दीजिए।
ठीक है, active workbook dot password equal to अपना, ये आपकी ओपनिंग पासवर्ड।
password.
अब इसमें एक चीज ध्यान देने वाली है, आप देखिए कि बाकियों में मैंने स्पेस एक्शन जो है हमारा, देखिए एक्शन डिटेल हम बताया था ना कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट है और एक्शन है, ठीक है। तो एक्शन डिटेल हमेशा हमने यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है इससे ऊपर, बट यहाँ पे हमने इक्वल दिया। तो वीबीए के लैंग्वेज में ये एक्शन नहीं है, एक्शन हम लोग अपने लैंग्वेज में कहते हैं। वीबीए के लैंग्वेज में ये जो है मेंबर है। एक मेंबर जो होता है, एक आपका होता है उसको बोलते हैं मेथड्स, दूसरा है दूसरा उसको बोलते हैं प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टी नहीं मेथड, हाँ मेथड एंड प्रॉपर्टीज। तो मेथड जो होता है उसमें स्पेस देना होता है, प्रॉपर्टी उसमें इक्वल देना होता है, ठीक है। अब कैसे आइडेंटिफाई करोगे? मेंबर लगाने के बाद दो तरीके हैं। मेंबर लगाने के बाद यहाँ पे स्पेस मारोगे तो आपको नीचे एक्सप्रेशन आएगा, it means method. Member में प्रॉपर्टीज में नहीं आता है, मेंबर प्रॉपर्टीज मेंबर में आपका स्पेस मारने पे कुछ ऐसा एक्सप्रेशन नहीं आता है।
अच्छा, तो that means उसके आगे।
दूसरा तरीका, हाँ दूसरा आ गया है, जब दूसरा तरीका है जब इसको अप्लाई करते हैं, एक सेकंड होल्ड कीजिए, कोई कॉल करेगा।
जी जी ठीक।
हेलो हेलो हेलो, पता नहीं आवाज ही नहीं आ रही। दूसरा है कि जब इसे टाइप करोगे तो ये हैंड का निशान है, इसका मतलब है कि प्रॉपर्टी। हेलो, हाँ मैं सुजीत बात कर रहा हूँ।
सर मैं अपने दूसरे नंबर से कॉल कर रहा हूँ, तो इस पर आवाज़ थोड़ी सी ब्रेक हो रही है, मैं दूसरे नंबर से कॉल करूँ? मैं कॉल करता हूँ आपको सर। वो बेसिकली एक सर एम डी का नंबर है ना, उस पर <laughs> नेटवर्क ही सही नहीं रहता है। बहुत पहले लिया था, सबसे पहला नंबर था मेरा उसमें। तो यहाँ पे एक्टिव वर्कबुक डॉट प्रोटेक्ट हो गया, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया ना मेंबर का मेथड क्या होता है, मेंबर कहाँ होता है,
हाँ, वो हैंड वाला बता रहे थे आप, वो क्या रहता है, प्रॉपर्टी रहती है।
और जो बॉक्स वाला है वो आपका मेथड है, ध्यान रखिएगा इसका। तो हेलो, हाँ आ रही है सर। वो बेसिकली वो जो बीटेक एमटेक जो कर चुके होते हैं वो Excel को बेसिक समझते हैं, राइट। लेकिन जब software software बनाने की बात आती है तो प्रॉब्लम क्या होती है कि Excel एम्बेड करना जरूरी होता है। क्यों? क्योंकि कंपनियां, कोई भी कंपनी जो रिपोर्ट्स है, जो एनालिसिस है, जो भी चीजें है, उसको एक्सपोर्ट करना चाहती है Excel में। आपको भी कोई software में काम करने को मिलता है तो आप data को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट किस में करना चाहेंगे? Excel में ही करना चाहते हैं।
बराबर, मैं तो Excel में करता हूँ।
और प्रॉब्लम क्या होती है, प्रॉब्लम क्या होती है कि Excel Excel में जैसे मान लीजिए कि एक्सपोर्ट करना है, फिर रिपोर्टेड या फिर डायनामिक रिपोर्टेड रिपोर्ट्स को अगर इंपोर्ट करना है तो उसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि उनको फिर उनकी Programming नहीं आती है, समझे? तो वो लोग हम लोगों को असाइन करते हैं कि मुझे इस तरह का एक टेम्पलेट बना दीजिए जो कि मैं अपने software के टेम्पलेट फोल्डर में डाल दूंगा। जैसे ही वो एनालिसिस को एक्सपोर्ट करेंगे वो data को इस टेम्पलेट वाले फाइल में पेस्ट करके उसको सेव एज करेंगे,
अच्छा।
समझ गए?
जी सर।
तो वो टेम्पलेट्स तो वो लोग हम लोगों को हायर करते हैं। तो कुछ लोग पार्ट टाइम होता है, कुछ लोग टेम्पलेट वाइज होता है, कुछ लोग होता है कि छह महीना साल भर आपको काम करना है मेरे साथ, इस तरह से करते हैं। तो हम लोग अमाउंट जो हायर चार्ज करते हैं, ऐसी बात नहीं है। अब ये आए मेरे एक संदीप सिंह है, मेरे ही ट्रेनर है, उनको मैंने आज भेजा था इसमें आई बी एम में, आई बी एम नहीं माफ कीजिएगा, जैनपैक्ट में।
छः सात छः या सात महीने का प्रोजेक्ट था और उनको पे मिल रहा था एट्टी थाउजेंड पर मंथ, और नौकरी कर रहे थे वो पच्चीस हजार रुपये की नौकरी कर रहे थे। मैंने जब बोला मैंने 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 बोला कि यार ऐसे संदीप सात आठ महीने का प्रोजेक्ट है, ऐसे इतना इतना सैलरी मिलेगा।
अरे वाह।
तो बोला सर मैं जॉब कर रहा हूँ। अब सोच ले, उसने उसी दिन जॉब को रिजाइन कर दिया। बोला सर ये जॉब कर रहा हूँ तो दोबारा पकड़ लूंगा क्या। एट्टी थाउजेंड रुपीज मतलब कि तीन महीने की तीन महीने की सैलरी एक महीने में मिल रही है। अगर सात महीने करूंगा सात इक्कीस महीने की सैलरी मिलेगी।
हम्म,
अब इक्कीस महीने की सैलरी मुझे अगर सात महीने में मिल रहा है तो फिर मैं क्यों ना रिजाइन करूँ, बाद में ज्वाइन कर लूंगा मैं इसी कंपनी को, या कोई इससे बेटर बेटर कंपनी ज्वाइन कर लूंगा।
करेक्ट और क्या।
कोई गवर्नमेंट जॉब थोड़ी है कि जिंदगी में चलना है। तो वही अभी फोन कर रहे थे कि वो लोग financial modelling and stock marketing का एक काम कर रहे हैं, उनके लिए वीबीए डेवलपर चाहिए जो टेम्पलेट डिजाइन करे वीबीए के लिए।
अच्छा,
अब देखता हूँ किसी को, मैं सिखाऊंगा सिखाऊंगा नहीं, मैं कि अपने किसी स्टूडेंट को रेफर करूंगा जिनकी नॉलेज वीबीए पकड़ जिसकी वीबीए में अच्छी हो गई होगी,
आप सिखा दो। अच्छा।
उन्हीं को मैं रेफर कर दूंगा।
<laughs> कोशिश करता हूँ मैं भी अच्छे से पढ़ने के लिए, ताकि मैं भी मुंबई से कुछ तो कर पाऊँ।
हाँ अच्छी बात है, मुंबई से करेंगे तो वो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। ये पार्ट टाइम जो है बहुत अच्छी चीज है। अगर आपको बीबीए Excel पे अच्छी पकड़ हो गई है और आप महीने में मान लीजिए कि एक एक या दो प्रोजेक्ट ही ले लेते हो, एक दो प्रोजेक्ट के लिए कम से कम आपको दस हजार रुपए का चार्ज होता है।
अच्छा।
अगर दो प्रोजेक्ट ही महीने में, ये नहीं बोला कि आपको डेली प्रोजेक्ट मिलेगा, दो महीने में दो प्रोजेक्ट आपको मिल गया तो सैलरी के अलावा आपको बीस हजार रुपये आ गए ना, और बीस हजार तो बहुत होते हैं सैलरी के अलावा।
अरे बहुत होते सर।
तो बीस हजार रुपये में तो आप आपकी वाइफ को दे दिए तो पूरा शॉपिंग मॉल खरीद के आ जाएगी क्या।
अच्छा,
ओके, तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक पे। चलिए, बहुत गप्पे हाँक लिए हमने। अब टॉपिक पे आते टॉपिक पे नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे कि अब हमने फाइल पे होने वाले हर एक चीज पे हम डिस्कशन कर लिया जो फाइल पे वह काम होते हैं, राइट।
जी जी सर। हम्म।
फाइल की चीज कोई चीजें बची नहीं है ना।
हाँ, मुझे एक क्वेश्चन था इसके अंदर सर।
हाँ पूछिए।
मैं क्या बोल रहा हूँ, अभी आपने एक्टिव वर्कबुक करके कर दिया और नॉर्मल कोई बुक का, जैसे बुक वर्कबुक डॉट या सॉरी वर्कबुक ब्रैकेट में लेके अपन को पर्टिकुलर फोल्डर का नाम, फाइल का नाम लेके अपन ने उसको ओपन क्लोज किया, सेव कर दिया।
हम्म हम्म
आ, मुझे कुछ करना था, ऐसे पूछ रहा था मैं आपसे जनरली, अगर मुझे कोई एक फोल्डर में पर्टिकुलर मतलब पांच फाइल है उसको एक साथ ओपन करना है और एक साथ क्लोज करना है, तो हो सकता है क्या कुछ?
हम्म हम्म
क्योंकि अगर मैं एक्टिव डॉट क्लोज करूंगा तो वो जो टाइम पे करंट एक्शन रहेगा वो रहेगा। अब एक साथ सारी फाइल क्लोज करवा देगा Excel का, हो सकता है क्या उसके साथ कुछ?
हाँ, कर सकते हैं, एक साथ कर सकते हैं, उसके लिए है वो एक साथ आप उसमें ये लगाना पड़ेगा, उस पर लूप लगाना पड़ेगा और कंडीशन लगानी पड़ेगी।
लूप लगेगा।
हाँ, अभी भी यूट्यूब पे मैंने एक वीडियो कल या परसों में अपलोड की थी, close all macro workbook at once करके,
हम्म अच्छा, नहीं देखा हूँ मैं।
उसको अभी देख लीजिए उसके बाद,
ठीक है ठीक है, चलेगा।
ठीक है। आगे बढ़े इसमें। अब बात करते हैं शीट्स के ऊपर कि इसमें शीट्स का क्या यूज है। अब शीट्स में अब सबसे पहले जानेंगे शीट्स को कितने तरह से कॉल करते हैं। जैसे आपने जाना कि वर्कबुक को दो तरीके से कॉल करते हैं, एक वर्कबुक, दूसरा एक्टिव वर्कबुक, राइट। तो सीट को कितने तरह से कॉल कर सकते हैं, चलिए सीट की कॉलिंग मेथड हम आपको समझाते हैं। तो सीट को जो है हम सबसे पहले तो हम इसके इस सीट के दो नाम होते हैं, वीबीएस को दो नाम हो जाता है। सबसे पहला है इसका कैप्शन नेम जो बाहर दिखता है। जैसे मैंने सीट वन को अगर मैंने यहाँ पे जैन कर दिया तो इसको अनप्रोटेक्ट करना पड़ेगा, हाँ इसको मैंने जैन कर दिया, ठीक है। तो Computer इसको इस कैप्शन नेम जो है जनवरी के नाम से जान रहा है। हाँ देखिए आ गया जैन, जैन के नाम से जान रहा है, राइट। तो दो तरीके, अगर आप कैप्शन नेम के अकॉर्डिंग चलते हो तो लिखना पड़ता है शीट्स और यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में जैन, और उसके आगे जो आप एक्शन लगाना चाहते हो, जैसे कि एक्टिवेट, सेलेक्ट, कॉपी पेस्ट जो भी है वो लगाना चाहते हो लगा सकते हो, राइट। लेकिन अगर आप कॉल करना चाहते हो सीट के प्रॉपर्टी नेम से, मतलब जो यहां दिखता है सीट वन,
हाँ।
तो उसके लिए आपको जस्ट सीट वन लिखना पड़ेगा। जो सीट का नाम यहां दिख रहा है वो लिख दीजिए sheet one dot activate select copy paste, जो भी एक्शन देना चाहते हो दे सकते हो, ठीक है।
हाँ।
अब इसमें आगे बढ़ते हैं। एक और तरीका होता है कि अगर आपको नाम नहीं पता है, ना कैप्शन नेम ना प्रॉपर्टी नेम, कुछ नहीं पता है, तो उस केस में क्या करेंगे? तो उस केस में हाँ लिखेंगे यहाँ सीट का sequence number, sheet one dot select activate, जो भी आगे करना चाहते हो कर सकते हो। इसका मतलब क्या है? सीक्वेंस नंबर, कि अगर मैं सीट थ्री को पहले पर रख दिया, सीट इस, इसी को एक्टिवेट करेगा, क्योंकि इसका पोजीशन जो है पहले नंबर पे, इंडेक्स जो है वो पहले नंबर पे,
ठीक, करेक्ट, समझ गया सर ये तीनों पार्ट।
ठीक है। अब सिचुएशन कि कब इसको इस्तेमाल करेंगे, तो देखिए कैप्शन नेम का इस्तेमाल कब करते हैं, जब हमारा सीट बार बार डिलीट होते रहता है, राइट,
ओके।
बार बार सीट हमारा डिलीट होते रहता है उस केस में, लेकिन नाम सेम रहता है, क्योंकि जैसे डिलीट होगा आपका प्रॉपर्टी नेम चेंज हो जाएगा,
हम्म
प्रॉपर्टी नेम चेंज हो जाएगा। दूसरा, प्रॉपर्टी नेम कब करते हैं, जब आपका सीट तो फिक्स होता है बट बार बार वो चेंज होते रहता है, उसका नाम चेंज होते रहता है, बार बार उसका नाम चेंज होते रहता है।
बट पोजीशन सेम रहती है उसकी। अब शीट वन में रहेगा वो हमेशा।
हम्म
ठीक है।
अगर आपको कुछ भी नहीं पता है, सीक्वेंस मान लीजिए कि फाइल है, एक फाइल में दस सीटें हैं, अब दस सीटों का data दस के हर सीट पे जाना है, तो फिर इसकी हम इस इंडेक्स नंबर से चलेंगे, ठीक है,
ठीक है।
क्लियर है। अब चलिए सीट पे होने वाला, जैसे सीट को ऐड करना है, यहाँ पे हम लिखेंगे sheets dot add, sheet rename करना है तो active sheet dot name equal to जो नाम देना चाहते हो दे सकते हो। कब? जब सीट ऐड करते हो तो एक्टिवेट होती है। जैसे वर्कबुक में मैंने ऊपर आपको बताया था, यहाँ पे बताया था ना कि आप सीट को ऐड कर सकते हो, सेव सेव कर सकते हो इसके साथ ही, तो आप इसे भी यहां भी इसको रिनेम कर सकते हो हाथों हाथ कि डॉट नेम इक्वल टू जो भी है फैमिली, नहीं तो फिर एक्टिव शीट। अब किसी पर्टिकुलर शीट को रिनेम करना है तो इस मेथड में से अपना मेथड उठाइए। जैसे मान लो कि कैप्शन नेम के अकॉर्डिंग करना है हमें, तो कैप्शन नेम यहां से उठाइए डॉट नेम इक्वल टू जो नाम देना चाहते हो दे सकते हो, राइट।
हम्म
अब सीट ऐड की बात हो रही है तो एक सीट ऐड में एक ध्यान और रखिएगा। सीट्स हमने कर दिया, seats sorry sheets dot add. अब ऐड में क्या होगा कि ये जो सीट हमारा एक्टिवेट होगा उससे पहले ऐड हो जाएगा। कि जो सीट, हाँ जो सीट हमारा पहले है उससे पहले इसको ऐड कर देगा, ठीक है।
लेफ्ट साइड ऐड करें,
लेकिन मैं चाहता हूं किसी पर्टिकुलर सीट के बाद, किसी पर्टिकुलर सीट के बाद, तो किसी पर्टिकुलर सीट के बाद कैसे करेंगे?
कैप्शन नेम के साथ जाएंगे।
तो कैप्शन नेम नहीं, यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे जैसे इसको आप स्पेस मारते हो तो इसमें आता है बिफोर एंड आफ्टर, लेकिन मुझे पर्टिकुलर सीट के बाद करनी है तो एक कॉमा देख के मैं आफ्टर बिफोर को स्किप करके आफ्टर पे जाऊंगा। अब यहाँ पे आपको देनी है कौन सी सीट के बाद आपको ऐड करनी है,
हाँ
ठीक है,
जी सर,
कौन से पर्टिकुलर शीट के बाद ऐड करनी है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम शीट्स, और शीट्स में यहाँ देंगे हम जो भी शीट का नेम है कि सीट वन या सीट टू जो भी, या सीट थ्री। लेकिन प्रॉब्लम है कि मुझे ऐड करना है सबसे लास्ट में, तो लास्ट सीट नहीं पता तो यहाँ पे आप इसका नंबर दे सकते हो थ्री, कि तीसरे सीट के बाद चाहे जो भी सीट हो। लेकिन जरूरी थोड़ी है कि हर बार तीन ही सीट होगा, हो सकता है कि अलग अलग सीट हो क्या।
बराबर।
तो उस केस में यहाँ पे हम सीट की जगह पे यहाँ पे एक फंक्शन लगा देंगे कि seats dot count. Count property है जो कि बताती है कि इस सीट में कितने नंबर ऑफ सीट है। यहाँ पे हमने दो कोड को मर्ज किया हुआ है कि सीट्स एंड सीट्स की काउंट, ठीक है।
क्लियर है इसमें? तो ये हमेशा लास्ट में ऐड होगी। और साथ में अगर आप इस पे स्पेस मारे तो एक आता है काउंट। देखिए जनरली तो एक ही सीट आपकी ये होती है, लेकिन यहाँ पे आप दे सकते हो कि कितने नंबर ऑफ सीट ऐड हो गए। ठीक है,
ये टाइप का क्या दिखा रहा है सर, वो सिंटैक्स error?
टाइप में जैसे कि यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, टाइप में होता है टेम्पलेट वगैरह कि कौन सा टेम्पलेट लेते हैं, लेकिन इसका यूज हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि जरूरी थोड़ी वो टेम्पलेट है ही आपको।
स्किप कर
ठीक है, तो सीट ऐड करना आ गया आपको, किसी पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर शीट को एक्टिवेट करना भी आ गया।
शीट ऐड करना। हाँ।
अब बात करते चलिए और क्या करते हैं। मान लीजिए सीट को डिलीट करना हो तो कैसे करें, तो शीट्स और जिस शीट को डिलीट करना है उसका यहाँ दे दीजिए, या फिर आप शीट का प्रॉपर्टी नेम भी दे सकते हैं, जैसे हमने दे दिया यहाँ पे सीट वन डॉट डिलीट। अब जब डॉट डिलीट इस्तेमाल करते हैं तो एक प्रॉब्लम होती है, जब भी हम किसी सीट को यहां से डिलीट करते हैं तो ये मुझसे कंफर्मेशन मांगता है। जब मैं डिलीट पे क्लिक करता हूं तभी वो डिलीट करेगा, अदरवाइज डिलीट नहीं करेगा। ठीक है, जब तक कि मैं कंफर्म ना करूं।
ठीक।
तो ये माइक्रो ब्रेकर की तरह काम करेगा। तो इसके ऊपर हमें देना पड़ेगा application dot display alert equal to false. ठीक है, इससे वो अलर्ट करने वाला system को फॉल्स कर देगा, तो फिर दिक्कत नहीं है। ठीक है सर,
तो ये चीज अपन ऊपर भी डाल सकते हैं वर्कबुक के लिए सर।
हाँ, कहीं भी जो भी इवेंट मतलब अलर्ट आता है ना, किसी भी तरह का अलर्ट के लिए इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो।
ओके, एक्चुअली ऊपर आपने ट्रू फॉल्स डाला था, ये भी डाल सकते
ठीक है, हम्म ठीक है, आगे बढ़े,
हैं। हाँ ठीक है सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसमें आगे बढ़ते हैं, डिलीट हमने कर दिया, इंसर्ट हमने कर दिया, अब बात करते हैं कॉपी का। तो अगर हमने सीट वन डॉट कॉपी कर लिया तो ये क्या होगा पता है आपको, कि सीट थ्री को राइट क्लिक करके जो हम लोग मूव एंड कॉपी करते हैं, क्रिएट ए कॉपी, और यहाँ पे जाके न्यू वर्कबुक करते हैं, मतलब कि इस फाइल को वो न्यू वर्कबुक में कॉपी पेस्ट कर देगा। ठीक है,
हाँ बराबर।
तो इसके लिए कॉपी हमने कर दिया, लेकिन मैं चाहता इस जस्ट कॉपी हुआ, लेकिन मैं चाहता हूं कि कॉपी हो इसी किसी इस पे सी सीट में, मैं सीट टू के बाद या सबसे लास्ट में वगैरह वगैरह। तो उसके लिए यहाँ पे कोड लिखेंगे सीट वन डॉट कॉपी, और कॉपी में यहाँ पे देंगे बिफोर आफ्टर, और आफ्टर करना है तो ठीक है, बिफोर करना है तो ठीक है, सबसे लास्ट में करना है तो ये वाली मेथड उठा के डाल दीजिए। ठीक है, ऐसे आपको मूव करना है, कॉपी तो कॉपी क्रिएट करेगा, मूव मतलब उठा के रखना है, इसे कट करना है मतलब। तो उसके लिए कॉपी के सब चीज सेम रहेगा मेथड, मूव के जगह पे कॉपी कर दीजिए, कॉपी की जगह पे मूव कर दीजिए। ठीक है,
जी सर।
तो ये आपका मूव हो जाएगा।
उसके बाद अगर मैं चाहूं कि मैं यहाँ पे मूव कॉपी मूव करना आ गया, हाइड करना किसी सीट को, तो सीट वन डॉट यहाँ पे मैं हिडन करता हूँ, हिडन माफ कीजिए विजिबिलिटी, विजुअल, तो विजुअल किया इक्वल टू मैं यहाँ पे करता हूँ Excel very hidden, Excel sheet very hidden. तो वेरी हिडन अगर करते हो तो ये बाहर से अनहाइड नहीं कर पाएगा, यहाँ से अनहाइड, आपने हाइड कर देते हो ना, तो आप इजीली यहाँ जाकर अनहाइड कर लेते हो, तो आप यहाँ से अनहाइड नहीं कर पाते। आपको अनहाइड करने के लिए उस सीट में जाके प्रॉपर्टी पे जाके यहाँ से सीट विजुअल करना पड़ेगा या फिर कोड के जरिए करना पड़ेगा। देखिए आप चाहते हो कि नॉर्मल हिडन करना, तो नॉर्मल हिडन कोई भी unhide करे तो हिडन कर दीजिए।
Excel sheet very hidden.
देखिए हिडन करते हैं तो कोई भी उसको अनहाइड कर सकता है, वेरी हिडन करते हैं तो सिर्फ वीबीए प्रोग्राम से ही अनहाइड होगा, और वीबीए को प्रोग्राम को आप कोड के जरिए प्रोटेक्ट कर सकते हो अपने प्रति के जरिए, पासवर्ड के जरिए। इसलिए आपका सीट जो है वेरी हिडन में सिक्योर रहता है, कोई भी अनहाइड नहीं कर पाएगा जब तक उसको एक्सेस ना मिले कोडिंग की, वीबी Visual Basic एडिटर। और विजुअल करना है तो Excel सीट विजुअल कर लीजिए, आपका विजुअल हो जाएगा। ठीक है,
जी सर।
समझ गए सर हिडन करना।
जी सर।
अब इसमें और में सीट में क्या करते हैं, प्रोटेक्ट, तो सीट वन डॉट हम यहाँ पे देते हैं प्रोटेक्ट, तो प्रोटेक्ट करते हैं और यहाँ पे अपना पासवर्ड डालते हैं, तो सीट आपकी प्रोटेक्ट हो जाती है। अनप्रोटेक्ट करना है तो सीट डॉट यहाँ पे अनप्रोटेक्ट करेंगे और अपना पासवर्ड देके पासवर्ड हटा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद सीट का अगर हमने ये करना चाहे टैब कलर, टैब कलर करते हैं ना, यहाँ से राइट क्लिक करके टैब कलर करते हैं। अगर ये टैब कलर करना चाहे तो कैसे करेंगे, यहाँ होगा sheet one dot tab dot colour equal to B B red green, जो भी डालना चाहते हो डाल सकते हो, B B red green blue cyan magenta, ठीक है। तो सीट पे जो करना है कर चुके हैं, इसके अलावा कुछ करते हैं सीट पे हम?
अभी तो ध्यान नहीं आ रहा शीट के लिए।
हाँ, सीट पे जनरली यही करते हैं ना हम।
हाँ मतलब ऑलमोस्ट तो ये करते हैं, रीनेम करना और कलर करना और मे बी हाइड अनहाइड करना या पासवर्ड प्रोटेक्ट करना, इतने बेसिकली काम होता है। हेलो।
हाँ, आगे बढ़े। अब बात करते हैं रेंज की।
जी।
रेंज रेंज इंपॉर्टेंट पार्ट है सर, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि हम काम अपना रेंज पे ही करते हैं,
बराबर।
कि रेंज पे हम अपना पूरा काम जो है रेंज पे ही करते हैं। अगर रेंज नहीं तो कुछ नहीं, क्योंकि आपको फिल्टर लगाना है तो रेंज में, अगर आपको पिवट लगाना है, data बनाना है, चार्ट बनाना है, कुछ भी बनाना है तो आप उसके लिए रेंज का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए रेंज को कितने तरह से कॉल किया जाता है उसको एक बार जान लें, ठीक है। तो आगे हमारा रेंज ही सबसे ज्यादा यूज होगा।
हाँ।
तो रेंज को कॉल करने का तरीका एक तो है कि हम लिखते हैं रेंज, रेंज यहाँ पे देते हैं ए वन इन्वर्टेड कॉमा में ए वन डॉट सेलेक्ट, या जो भी आगे कॉपी पेस्ट जो भी देना चाहते हो इसका कर सकते हो। एक तो तरीका ये होता है हमारा। दूसरा होता है वो होता है कि रेंज, यहाँ पे हम देते हैं सेल्स, कि सेल्स, और यहाँ अल्फा न्यूमेरिक होता है कि one comma one dot select या कॉपी पेस्ट जो भी होता है, पर कि अल्फा न्यूमेरिक इसको बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें एक, एक तरीका एक और है, वो है एक्टिव सेल। एक्टिव सेल जहां पे कर्सर है हमारा, और एक होता है सिलेक्शन। सिलेक्शन जो एरिया हम मान लीजिए माइक्रो एक एरिया सेलेक्ट कर रखे हैं तो इसको सिलेक्शन के नाम से जाएगा, एक कर्सर पर रख के इसको एक्टिव सेल के नाम से डालेगा, और जो भी पर्टिकुलर सेल एड्रेस आपका है तो उसके सेल एड्रेस हम यहाँ डालेंगे, समझ गए।
हम्म।
तो इसके आगे जो भी करना है इसके आगे हम करेंगे। अभी क्या है कि रेंज जो है कॉम्प्लिकेटेड है, इसको जो है ध्यान से पढ़ना होगा, ध्यान रखिएगा,
अच्छा।
ठीक है। तो उससे पहले हमें ये जानना होगा कि हमने वर्कबुक और शीट्स के ऊपर तो हमने सारे जो भी रिलेटेड मेंबर थे उसके बारे में मैं बता दिया, लेकिन इनके अलावा भी होता है मेंबर, तो उस मेंबर के लिस्ट को एक बार स्टडी कर लें आप तो ठीक रहेगा, क्या बोलते हैं।
हाँ, एग्जाम्पल मतलब समझा नहीं मैं।
तो वो कहाँ जी,
मतलब क्या बोला आपने अभी, क्या स्टडी करना है?
मैंने बोला कि जैसे कि सीट की डॉट कॉपी हुआ तो कॉपी एक मेंबर है ना, तो सीट जो वन जब दबाते हो तो इसके साथ ये सारे चीज आ रहा है ना,
हाँ हाँ।
तो इन सब के बारे में एक बार थ्योरिकल जान लोगे तो आगे चल के आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो।
बराबर।
तो एक बार जो है ना, अभी जो है आप एक तो इसकी वर्कबुक और शीट की जो मेंबर्स हैं उसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, जो मैंने आज बताया आपको। उसके बाद मैं आपको एक लिंक भेज रहा हूं, इस लिंक पे जाके सीट के मेंबर के बारे में, सीट का जो मेंबर है ना उसके बारे में आप एक बार सीट और वर्कबुक के जो मेंबर है उसके बारे में एक बार स्टडी कर लो।
हाँ
फिर कल हम आपको रेंज के ऊपर सिखाएंगे,
ठीक है, चलेगा, मैं स्टडी करता हूँ।
ठीक है ना। इसको स्टडी कर लीजिए, उसके बाद हम आपको जो है ना बताएंगे, तो आपको बेटर समझ में आएगा सर। एल ए जिस पे चैट पे भेज रहा हूँ, कॉपी कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए सर। हेलो,
हाँ जी, बोलिए ना।
हाँ मैंने इसको मेल कर दिया, आप कॉपी कर लीजिए।
ठीक कर दिया आपने।
हाँ उसको ओपन करके उसमें जो सीट्स के और वर्कबुक और शीट के रेफरेंस को आप स्टडी कर लें, फिर आगे हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं कल सेम।